पनीर हैदराबादी ऐसे बनाएँगे तो उंगलियाँ चाट चाट करके खाएँगे। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, एकदम शॉर्टकट में बताया गया है। साढ़े तीन सौ ग्राम पनीर लिया है। पनीर को मैंने इस तरह से बड़ा कट कर लिया है। आप अपने हिसाब से भी इसे कट कर सकते हो। चार प्याज लिए हैं। प्याज को इस तरह से हमें बीच से कट कर लेना है। अब हम प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को फ्राई करने के लिए एक भगोने में मैंने ऑयल लिया है। प्याज को मीडियम फ्लेम में रख के प्याज को अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। एक साइड में जैसे ही फ्राई हो जाएँगे, अब हम इसे पलट देंगे और हम इसे दूसरे साइड से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें दो इंच के करीब अदरक का टुकड़ा डालेंगे, बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ, पाँच से छः हरी मिर्च। हरी मिर्च को बीच से मैंने थोड़ा सा चीरा लगा लिया है ताकि ये फ्राई करते समय छीटे ना। अब हम सारे मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए हमारा सारा मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। ऑयल छान के हम इसे निकाल लेते हैं मसाले को और इसे ठंडा होने देंगे मसाले को। तो यहाँ पर मैंने ऑयल छान लिया है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं मसाले को और इसे अभी हम ठंडा होने देंगे। अभी हम पनीर की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को इस तरह से हमें चारों तरफ फैलाना है। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे और गैस को हाई करेंगे। हाई फ्लेम पे ही हमें पनीर को फ्राई करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पनीर डाल दिया है। तो इसे एक साइड से हमें 30 से 40 सेकंड के लिए ही अच्छे से फ्राई करना है और इसे पलटा के भी दूसरे भी साइड से हमें 30 से 40 सेकंड के लिए फ्राई करना है। और यहाँ पर ये देखिए, ये जो पनीर है उसे मैंने पलटा लिया है और दूसरे भी साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और इसे अभी हम फ्राई करने के बाद एक साइड में अच्छे से फ्राई होने के बाद इसे साइड में रख देते हैं। और इधर ये लीजिए, पनीर अच्छे से फ्राई हो गया है, इसे साइड में रख देंगे। और मसाला भी अच्छे से ठंडा हो गया है, मसाले को हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश पुदीना के पत्ते और एक मुट्ठी भर के धनिया के पत्ते। पत्ते को मैंने डंठल के साथ लिया है और डंठल के साथ ही इसे इसमें डालना है और थोड़ा पानी हम इसमें डालेंगे और इसका ना हमें स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। और यहाँ पर देखिए मैंने इसका अच्छे से स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। इस तरह से हमें इसका पेस्ट बना लेना है। अब हम कुछ सूखे मसाले लेंगे। तो यहाँ पर लिया है मैंने काली मिर्च, लवंग, तेज़पत्ता, जीरा, लाल मिर्च और लिया है दालचीनी और हरी इलायची। और इन सभी को ना हमें इस तेल में डाल के इसकी अच्छी खुशबू आते तक हमें इसे भून लेना है। और ये देखिए अच्छे से भून कर रेडी हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाला जो हमने पीसा था। मसाले को अच्छे से मिला लेना है और अब हम गैस को कम कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप के करीब फेंटा हुआ दही। तो यहाँ पर मैंने एक कप दही लिया है। दही को ना हमें अच्छे से फेंट कर ही डालना है। दही डालने के बाद तुरंत ही हमें इसे अच्छे से मिलाना है। दही डालने के बाद मसाले के साथ इसे दो से तीन मिनट हमें अच्छे से भूनना है।
देखिए इस तरह से हमें अच्छे से मिक्स करते हुए अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा टेबलस्पून के करीब हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक और इसमें हम डालेंगे हाफ़ टेबलस्पून काली मिर्च को दरदरा कूट कर डालना है, हाफ़ टेबलस्पून भुने जीरे का पाउडर, हाफ़ टेबलस्पून गरम मसाला और स्वादानुसार नमक। इन सभी को डालकर ना हमें अच्छे से मिक्स मिला लेना है और गैस को जो है हम कर कम करेंगे और मसाले को पाँच से सात मिनट कम आँच पे ही हमें पकाना है। और यहाँ पर ये देखिए, इन मसाले को हमें ढककर अच्छे से पाँच से सात मिनट पकाना है। जब तक कि मसाले से ऑयल सेपरेट ना हो तब तक हमें इसे पकाना है। और यहाँ पर ये लीजिए, मसाले से ऑयल सेपरेट हो गया है। हमारे मसाले जो अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसमें डालेंगे ये जो हमने पनीर रखे थे फ्राई करके, इसे हम ऐड करेंगे। और इसे जायकेदार बनाने के लिए इसमें हम फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड करेंगे और इसे हल्के हाथों से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम गैस का फ्लेम जो है वो लो करेंगे और इसे ढक कर के हमें पाँच से सात मिनट और पकाना है। इस रेसिपी में मैंने पानी जो है वो कुछ भी ऐड नहीं किया है। पाँच से सात मिनट इसे हमें अच्छे से ढक कर के पकाना है और इसमें पानी कुछ भी नहीं डालना है। और पाँच से सात मिनट के बाद ये देखिए, इसका ढक्कन जो है उसको हटाएँगे और ये हमारा हैदराबादी पनीर बनके तैयार हो गया है। हैदराबादी पनीर मसाला जो ग्रेवी होता है ना, वो गाढ़ा ही रहता है, इसलिए हमने इसमें पानी कुछ भी ऐड नहीं किया है। इस तरह से आप ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय और एंजॉय कीजिएगा यह पनीर हैदराबादी मसाला।